आपको वोट क्यों देखोए? कॉंग्रेस को क्यों वोट देखोए? आपसे मैं बोशता हूँ, किन मुद्दों पे आप आप आपके मुद्दे क्या हूं गया? 2012 से 2017 के भीतर आपने कितनी नौकरिया देखोए? आपने ये कैसे कह दिया? हम ये क्यों ना कहें कि हमने इतने रोजगार दिये बतौर कॉंग्रेस की सरकार होते हुए और बीजेपी सरकार ने इतने रोजगार दिये? राहूल गांदी जी को आप कितना सीरिसली लेते हैं? राहिस्तान में सरकार बनाने से पहले उन्होंने क्या कहाता है? आम जन को ये समझ में नहीं आता है कि महेंगाई के पीछे कौन सा कैलकुलेशन है बाहर आपके बारे में, आपकी पार्टी के बारे में मदभेच सुनाई देते हैं, ऐसा क्यों? तो मुख्या मंत्री बदलने पर वो आप से राई क्यों लें? तो हर इच रावत के पास वो कौन सा अधिकार है, जिस अधिकार पर वो कहते है कि एक दलिच चहरे के तौर पर मैं मुख्य मंत्री बनता हुआ देखना जाता हूँ 2017 की हार की समिक्षा में क्या निकला? तो जो हमें सुनाई दिया, वो भी जनता थी, जो आपको सुनाई दिया, वो भी जनता है आपके प्रदेश अधिक्ष ने तो इंटर्व्यू में बोला कि हमें ओफर था 25 करोड का, हम नहीं गए, हरक सिंग रावत कैसे नेता है तो वो दुनियाल कैसे नेता है, वोर पढव सिंग चैंपियन कैसे नेता है लोगों के लिए तंतरवन है, यह निताओं के लिए तंतरवन है चर्चा यह है कि हरिद्वार में डैमिज करने के लिए आम आदमी पार्टी को खड़ा किया गया, क्या है सच है आपको लगता है नमस्कार आप देख रहे हैं दो कदम, मैं हूँ आपके साथ तिलक्चावदा आज बात होगी उत्राखंड की ऐसी शक्सियत की जो ऐसे किसी परीचे के महताज नहीं वो चहरा जो राजनीती में उत्राखंड में एक अपनी पहचान बना चुका है शुरुवात राजनीती की ब्लॉक स्टर से शुरू हुई और देखते ही देखते बिढायक फिर प्रदेश अध्रक्ष और प्रदेश अध्रक्ष के साथ कई कैबिनेट के मंत्रालों के साथ आज नेता पतिपक्ष की भूमी का निभा रहे हैं जी हम बात कर रहे हैं नेता पतिपक्ष प्रीतम सिंग की आख दो के दम में एक ने क्लेवर के साथ हम आपके साथ होंगे हमारे साथ हमारे सहयोगी एटर इंचीफ न्यूजवर्ल इंडिया के हरीश जी भी सवाल पूछेंगे नेता पतिपक्ष से बहुत बहुत स्वागत है न्यूजवर्ण इंडिया जी धन्यबाद नमस्कार दो कदम तो है लेकिन शुरुवात आप से ये कि आप तो तयार है लेकिन कॉंग्रेस तयार है दो हजार बाइस के चुनाव के लिए कॉंग्रेस पूरी तरीके से तयार है और दो हजार बाइस में निश्टीत रूप से उत्राखंड राजी के अंदर कॉंग्रेस का पर्चम लहराने जा रहा है सत्ता में बैठेवे लोगों ने जो वादे उत्राखंड के लोगों से किये थे उन वादों में से एक वी वादा पूरा नहीं किया है और उत्राखंड के लोग भारती जनता पट्टी के चाल शेत्र का मन वाना देखें को बोड़ देने की बात मैं इसलिए कर रहा हूं कि राजी गठन के बाद इस परदेश के अंदर कॉंगरिस को दू सरकारे बनाने का उसर प्राफ हुआ और दू सरकारों में निश्चीत रूप से इस उत्राखन राजी को कॉंगरिस ने विकास के रास्ति म आगे बढ़ाने का काम किया आप से मैं पूछता हूं किन मुद्धों पर आप आओगे ऐसे दस साल में आपने भी वाद कीए थे आप कहते हो कि उन् Fewने वाद पूरे नहीं किया बीजेपी की बात कर रहा हूं उन्हाने वादे पूरे नहीं है। आपके मुद्दे क्या होंगे आज देखे मैं कोई ऐसे ही हुआ हुआ में बात नहीं करूँगा। जब हम 2017 के विधानसवा चुनाओं को देखते हैं, जिसमें हम परास्थ हुए। उस चुनाओं में देख के प्रदान्वंत्री जी उतराखंड की सरजम्मि पर आते हैं। तुमाम भारते-जंता-पार्टी प्राधी के लोग इस ゃा आयद्जभणी किसानों प्रतीन काले कानून ठौपने का काम किया और क mêmes किसान आजकी तारीटीने परिए और जिसके लिए किसान आज भी संगश कर रहे हैं लग बख छैसो किसानों की आद Battle का मियां नीसृत निवटबस root से मैंने 2017 का विधान सबा चुनाओं का पर्चा भी भरा और उस पर्चे भरने के बाद चुनाओं में चुनाओं भी देखिए मैं बड़ा सपष्ट करना चाहता हूं आज जब आई की हम बात करते हैं मैं तो खुद कहता हूं मैं तो पक्षतर हूं इस बात का कि मेरे पिता जी सन बावन में पहला चुनाओं निर्देली लड़े थे उस समय हमारे पास क्या था आज मैं 2022 का फिर से नामांकन भरने जाओंगा उस समय मेरे पास क्या आए होगी कि मैंने 2012 में जो आए अपनी घूशित की है उस आए में मैंन प्रश्ण उठाना वाजिव है लेकिन 2022 में जो संबत्ती मेरे पास है उस समय स्वभाविक बात है जो उसका मुल्य होगा वो 2017 में बढ़ेगा तो मैं तो खुदी कहता हूँ मैं तो विधान सभा के अंदर कहा कि भई अगर राजनिती ब्यक्तियों के परिपेक्ष में कोई बात कहनी है उनके व्रस्टाचार के परिपेक्ष में कोई बात कहनी है तो सीधे सीधे हमारे पास जांस एजंसिया है हमने जब राजनिती में प्रिवेश्य क्या तब हमारे पास क्या था आज हमारे पास का क्या है और अगर उसमें आपको लगता है कि उसमें बहुत सारी हमने मेरे पास अगर दस विगे जमीन है तो भाई 2012 में अगर उस जमीन की कीमत सपूझ के लिए 20 लाग है सत्रा में सभाईक बात है वो 30 लाग होगी तो इसको आप आए आम आवाम का जिक्र कर रहा हूं इस आदमी का भी जिक्र कर रहा हूं जिसके पास जितनी चीज है लिए अब हम यह कहें कि सदेश के अंदर सब के पास समान रूप से निख़े समान आये के साधन है मैं समनता हूं जिक इ encdたい कि उचीज प्रश्न नहीं मैं उस पे आहिं जाता कि आपकी संपत्ति रुगनी हो चाल रुगनी हो छाइह हो मैं आम जन की podध कर रहा हूं उनकी तंखों की बात कर रहा हूं अगर आप प्रफ। मेरे पर भी उठाएंगे तुप मैं इतना दंब रखता हूं कि मैं हर जाँस को जह ए फेस करने की ताकत भी रखता हूं वीद्ध न शुनली यह, ताकत भी रखता हूं और सही बात कहने में मैं घभडाने वाला वेख利 भी नहीं हूँ आपके का ही नोक्रीया चले जो गई नोकृत तो इस रिजूम में गई है हमारे रिज्यूम में आप बता दीजे कब नोकरी गई और हमारे रिज्यूम में आप बता दीजे हमने निश्चत रूप से ये कुशिश की ये परियास किया कि हम सरकारी नोकरी भी देने का काम करें और लोगों को रोजगार देने का भी काम करें ये विशे इसलिए मह 2012-2017 के भी तर आप ने कितनी नौक्रिया आप ने ये कैसे कह दिया कि क्या नाम प्रितम सिंग जो है 2012-2017 तक का जिक्र नहीं करता जी मैं 2012-2017 तक जो है मंतरी के रूप में कारी करता रहा और अपनी जुम्यदारी का निर्वन पूरी इमांदारी और निश्टा के साथ किया है पूरे देश के अंदर जो विरुजगारी की दर है उसमें उत्राखन बहतर रिस्तिती में था दर असल ये सवाल इसलिए खड़ा होता है इसके पीछे का परिपेक्ष में आपको बताता हूँ आप सरकार को चुनोती देते हैं बतौर कॉंग्रेस नेता पतिपक्ष और हरी पिश्रावत ये कहते हैं कि सरकार आकड़े जारी करें कि सरकार ने कितने रोजगार दिये हम ये क्यों ना कहें कि हमने इतने रोजगार दिये बतौर कॉंग्रेस की सरकार होते हुए और बीजेपी सरकार ने इतने रोजगार दिये बतौर एक सूची जारी की जाए पुजगारी की दर में आज सबसे ज़्यादा या नंबर एक पर खड़ा है और यह मैंने कह रहा हूं यह तो आपके पास आंकड़े हैं नहीं हरी श्रावत कह रहे हैं कि चुनोती है कि आंकड़े जारी करें सरकार बट्री सुपर दिये कितने दिये तो आपको भी तो जारी कर रोजगारी पर हम चरजा कर रहे थे तो उसमये संसद्येकारी मंत्री जी न Georgi ने कहा था कि हमने लगवक दस लिगयों को जिक्र सरकार कर रही है उसकी प्रकिरिया जो है हमारे सरकार के समय प्रारब हुई और जो आप ने कहा अगर आप मुझे पूरुम में कहते तो निश्चित्रूप से मैं आपको उड़ा हूँ हम तो चाहेंगे एक मंच सयार हो और इस मंच के माध्यम से क्योंकि आप आप से उमीद है उत्राखंड को बतौर नेता प्रतिपक्ष बतौर प्रदेश अध्यक्ष आप से उमीद रही मैं इसलिए इन आकड़ों का जिक्र कर रहा हूं वही का कि आपने अगर मुझे पहले का था तो मैं आकड़े उपलब दीव करा देता आपको आपको कि हमने क्या क मुद्धा बन सकता है अगर आप चाहें तो इस मुद्धे के आधार पर जनता के सामने लेकर आएं बतौर नेता पतिपक्ष कि यह हमने जारी किये थे आगड़े हमारे पास हैं नहीं देखिए जब हम आम जन के बीच में जाएगा हमारा चुनाई घोशना पत्र होगा चु हम जाएंगे उसके साथ जाएंगे वही हम यह पूछना सकते हैं कि आज मुद्धे क्या होने राम मंदिर रहीम यह मुद्धे होने चाहिए हिंदू-मुसल्मान यह रोजगार, नौकरी, शिक्षा, पलायन, स्वास्त, यह मुद्धे होने चाहिए जिनके जो रिपोर्ट का जिस पर बात होने चाहिए तो यह रोजगे आज हम भटक ताहा हैं, हम भटक रहे हैं कि मंदिर का क्या होगा है, इस सब मंदिर गर जाएंगे हैं तर लोगों हमारा मुहीम ही है कि आप मुद्धों के उपर लड़े तो वो मुद्धे हम आपक पूछना है कि आप उन मुद् कॉंग्रेस ने सदेश्ट के सदभाव को बनाए रखने काका क्या है कि मंदीर हो लेकिन मंदीर पर कड़ा पी राजनितिक करने वाले लोग नहीं है आपका सब्से बड़ा मुद्दा क्या होगा उत्राक् Hahnी तकी तर्थ राज्जी के अंदर सद्थ और코 ने किसानों के परिफिक्ष में सत्राषा उसमें भेफल साउम हुए थे नोजवान साथियों को रोजगार देने की बात के हुए थी जिसमें सरकार पूरी तरिके से विफल सावीत हुई थी वरोना की महामारी से लडने में सरकार पूरी तरिके से लीकिशन सावीत हुई भरस्टा अचार पर जेरो टॉलेंस की वात कही और सौ दिन के अंदर लोकाइट लाएंगे आप भी तो नहीं लाए थे और वो लोकाइट जो है राज़ेपाल महुदें के यहां है राज़ जो उसको एप्रूब कर दे हम त्यारे कब लाए था अच्छा एक बास अंदर लोकाइक्त लाने की बात कई और ये देश के संसेदी इत्यास में मैं समझता हूं इनी चुनी घटनाएं हैं जब सुन लीजी आवा आप प्रश्ण करने से पर मेरी बात पूरी सुन लीजी जब ये सरकार सदन के अंदर लोकाइक्त बिल लाई थी तो विपक्ष के हम 11 विधायकों ने कहा था कि सरकार जिस रूप में भी इस लोकाइक्त बिधे को लाई है हम इसका समर्थन करते हैं से पारित कर दिया जाए लेकिन ये पहली घटना होगी जिसमें सरकार की ओर से संजसद्य कारी मंत्री कहते हैं कि लोकाइक्त बिलको हम परवर समिती को भेजते हैं जबकि ये मांग हमेशा बिपक्ष उठाता है तो नियत किसकी है नियत देखिए ना जिस सरकार की आपने कहा कि हम नहीं लाए बसे तो मैं कह सकता हूं कि हम लाए जो लोकाइक हमारा उसी रहने देते तब तक ठीक है अगर माना वो कमजोर लोकाइक था कि सब्सक्रेंग आप यह सरकार रोल वेकी सरकार है हुआ बर्तमान सरकार कर रहे हैं और रोल वेक की सरकार आपने पुरा भूमाफियों का नुसार बनाने का काम किया उसके लिए फिराप रूल वेक कर आपने तिर्था जो टन्ट के लिए जो विदेक आपने बनाया जो जिवास्ता नंबोड का गठन क्या उसको आपने समीति के हौले कर दिया गैट सेंड को आपने जो है कमिशनरी घोशीद कर दी उसको विले आपने कमेटी बनाने का काम क्या अब गोशित भी आपी कर रो कमिटी भी बना रहे हो यह कभी सरकार में सुना आपने कि यह अब आपने मुख्यमंतरी बदल दिया यह दो शमारा तो नहीं है आपने बदला और हम तो पूछना चाहते हैं यही सरकार सही काम कर रहे थी तो तिर्वंद्राउत को बदला क्यों औ और अगर उस सही काम नहीं कर रहे तो फिर चार साल वदल में क्यों लगा दिये जवाब चलिए तो बहुत लंबा विशह है चंता ही रहता राहुल गांदी जी को कितना सीरिस लिए आप प्रशनों के प्रशन निकाल रहा हूंगा रहा है राहुल गांदी जी हमारे नेता है राहुल गांदी जी इकलोता आज की तारीक में देश के अंदर ऐसा राज नेता है जो भारती जनता पार्टी से लडने का काम कर जाए है? अगर आपने आरोब लगाया अभी तो आरोब बिल्कुल जारकन में भी यह इस चिती है किसान आज कर्ज माफी नहीं हुए उनकी किसानों की जो जिस परिपेक्ष में बात कही गे थी जो कर्ज माफ करने की बात थी उसको किया है अब आप यह कहेंगे पूरा सब सारा की सारा कर्ज माफ हो जाए तो किसानों का कर्ज माफ की बात की थी उनकी आप में आम जनकों ये समझ में नहीं आता है कि महिंगाए के पीछे कौन सा कैल्कुलेशन है आपके टाइम पेट्रोल उसके पीछे क्यों नहीं बड़ा या बड़ा आम दिया अरे वह इसमें कि सरकार कंडगरे में नहीं खड़ी होगी आपने 71 रुपे हमारे टाइम में था पैट्रूल आज सौफ के पार चला गया तो क्या आम जन के समझ में नहीं आ रहा है वो समझ रहा इसे बात को कि कहीं न कहीं गवर्मेंट पर इंडिया का फिलियर है डिजल जो पच्छमन रुपे लीटर था आज नबीक रुपे का स्वा परता था तो उन्होंने सिलेंडर को लेकर के जो है अब बिल्कुल आप ही करिए आपको कौन रोक रहा है संदठन के तौर पर हां हम कर रहे हैं हम कर रहे हैं और इसलिए आज उत्राखंड राजी के अंदर कौंग्रिस को देखने का आप ने कहा कि राहूल गांदी आपके रहे हमारे नेता हैं रहए हमारहरी गांदी जी हमारी बहुत सारे लोग है मैं उत्यूपकष्क काम कर से गणेश कोधियाल जी जो है अद्धिश की रूप में काम कर रहे हैं उनके पास एक पुरी संगटन की टीम है हरी श्राव जी हमारे क्या ना मैं चुनाओं के अभियान समीति के अद्धिश्य है दूला कौन है दूला कौन है दूला जिस तिन जैमाला पड़ेगी उस तिन जोने का चेराव देख लेंगे अभी क्लियर नहीं है क्लियर क्या मतलब हमारे राष्टे नितुत ने तेह किया है कि हम सहीं तुरुप से चुनाओं लड़ेंगे तो उसमें दिक्त क्या है बाहर आपके बारे में आपकी पार्टी के बारे में मत् किसी और से राहे पूछेंगे कि हमको किसको कारिकारी क्यों लें तुरुप से ना ले जवाब है यह संगठन है संगठन में आम जन प्रभाइत नहीं होते अगर मैं किसी को कारिकारी अद्देश मना रहा हूं तो उसका इफेक्ट जो है आम आद्वी पर नहीं पड़ता उस अरूर्द जो सरकार होती है जो सरकार जो एक्ट करती है उस एक्ट से जो आम जन पर्भाइत होता है जुव क्यों ठीप है चाहत पूरी होगी या नहीं होगी तो 2022 में आपके सामने आ जागे तो यह चाहत तो 2012 में भी पूरी कर सकते थे कोई भी व्यक्ति हो किसी धर्म का हो कोई भी व्यक्ती मुख्यमंत्री बनने का अधिकार रखता है और राष्टि ने तो इस तो क्या जश्पाल आरिया जी से कोई commitment हुई है चेहरे को लेकर किस की वो दलिट चेहरे का जिकर कर रहा है ना हरी श्रावभजी ने जो जिक्र किया उसका जवाब तो हरी श्राव जी देंगे लेकिन commitment किसका होगा अरे जश्पार आरिया जी ने कोंगरिस में विश्वास बेक्ट करते हुए सोनिया गांदी जी में विश्वास बेक्ट करते हैं। तो आपने समर्थकों का दिल तोड़ने वारी बात कर रहा है कि नहीं इस बार तो प्रीटम सिंगी होंगे चाहरा आप कह रहे हैं कि नहीं मेरे अपनी बात कही ना अब मेरे परिपेश में कौन क्या कहता है वह अपनी उसके अपनी इच्छा है वह अपनी जगह है यह प्रश्ण इसलिए जायज हो जाता है आपने ब्लॉक स्थर पर रादिती चुरू की रादिती भले ही आप तो विरासत में मिली लेकिन ग्राउंड जीरो से आपने नेता प अब मैं जाता है वह अब इस्टेट मेरा सब्सक्राइब को एक सब्सक्राइब करें जो जुम्मेधारी भी मुझको संपेगा उसका निर्वर में करूंगा यह सवाल संदठन के स्थर पर इसले खड़ा होता है कि बतौर प्रदेश अध्यक्ष आप अपनी भूमिका का जो आकलन करते हैं वो कैसे देखते है क्योंकि उस दोर में आपने कॉंग्रस को करने का जिक्र किया 2017 की हार की समिक्षा नहीं हुए क्योंकि हरी श्रावाजी नहи ये हार की जिम्मेदारी मेरी लेकिन 2019 के हार की समिक्षा भी नहीं हुई क्यों देखे जो आपने कहा कि 2017 में हार की समिक्षा नहीं हुई ऐसा नहीं है उस पर मन्तन हुआ विचार हुआ 2019 में हर हार के बाद हमारा राष्टे नितुत उस पर चिंतन करता है कि अब समिक्षा जो हुई है राष्टे स्तर पर हम लोगों के बीच में हुई है बहुत सारे कारण है हार और जीत में बहुत सारे कारण रहते हैं यह भी सच था कि जिस वक्त राष्टपती शासन लगा और 2016 के वक्त हरी श्रावत के चाहते थे कि उस सरकार को भंग करके हम चुनाओं में जाएं लेकिन आप और इंद्राहिदेश्टी तयार नहीं थे कि नहीं हमें पूरे कारे कार काल करना है हम यह सरकार भंग नहीं करता बताउना में चुनाओं में बताना कि चुनाओं में जाना और हमने को मना करा है कि तुनाओं महीं नहीं कर सकता ति vita के कि मेरे और इंद्ला चुनाओं में नहीं जाएंगे मैं एन वरा सपस्ट करना चाहताधा हूं कुछनका शर्ड को लड़ने के लिए त्यार है ऑफ यह इस पीप्रम सिंग के कहने से प्लट अगरे चीना थिश्डूर कहने से प्लड़ जाता हम चुनाव में जाएं या ना जाएं किया इस प्रिपिक्ष में कहीं पर कोई वारता हुई या कहीं पर कविरेट में डिसकर्स हुआ आपने कह दिया कि साथ प्रितम सिंग और इंद्राइड़ देश नहीं चाहते थे अरे जो निर्णे होता है उस निर्णे में राष्ट नेतुत पलस राजिका नेतुत आप अपसमें मिल करके तै करते हैं और अगर हमारा नेतुत यह तै करता हमको चुनाओं में जाना है तो हम कैसे मना कर देते यह जिससे भी आपने सुना है उससे कहिए पहले अपनी information जहां से collect की है उसको जो है सही करने का काम करे लाइर गशाब सही करें यह जो दिख्भर्मित करने वाली बाते हैं इससे ना तो मैं दिख्भर्मित होने वाला हूँ और ना ही जूट सचन्जों आएड दो मैने के बाद आप अपूर्औल गोण। जैङ को जनटा जब ढूंद्स कद परियोग करने जाता है। वह हुआ हमारे अतीद को भी देखते हैं, हमारे बरतमान को भी देखते हैं, और उसके आधार पर आंकलन करके वो भश्च का मार्ग प्रशस्त करने का काम परते हैं, तो हमारा अतीद भी गौरोशाली है, हमारा बरतमान भी गौरोशाली है, और निश्चित रूप से जब आपसी तहे है आप मन की बना लिया है जनता है यह को किस निए आपा हरा है'? आपसे में पूछा है कि आपको आपने का कि मैं काम कर रहा ह। मुझे नहीं पता किया आगे रिजर्ड है तो आप बताओगे कि क्या लोग कह रहे जब लोग कह रहे हैं तो हमें सुनाई पड़ता है वो हम आप से प्रसुन करते पिश्व लूग कहते वो आपको कह'm को के सुनानी पड़ता है उतने है सुन तो फुली जनता ही आपके पार्टी में हम लोग पुरे सर्टर की सर्टर विधान सभा में घूं रहे हैं और हम एक किस्सा कुरसी का डिबेट भी कराते हैं पर हमारे को हर जगे मसूरी में गए कहीं के तुछ कॉंगरेस के चारचा प्रत्यासित नजर आए कि मैं भी तैयारी कर रहा हूं मैं भी तैयारी कर रहा हैं तो वह जो हरी श्रावाच जी ने सब को तैयारी करने के लिए ऑड़ा कहीं पूर का बन जाए एक जरब बताए जी क्या कभी ऐसा हो सकता है यहीं ही वेक्ति टिकेट मांगे ने इटिकट तो यहीं हमांगे तो इसलीषो Hm आप त्यारी करें रूटना मनाना सब चलता रहेगा देखे ये लुक तंत्र की खूब सूरती है जिसको आप कहरें के रूटना और मनाना अगर ही एक विदानसभा से यह की परत्याक्षी हो फिर क्या है सब लोग अपनी बात कहते हैं और तब अपनी मजूती से कहेगा ना जब कुछ करा होगा जमीन पर अपनी बात कहते हैं तो अपनी बात कहते हैं कि परिवार में टिकेट बाटेंगे या नहीं नहीं कुछ ताय हुए फgriff पर वार में टिकेट पातेंगी इन एक अजीब बिड मना है कि मुझे भी जो है राजनीती विरासत में मिलिय। कि अंढ में जां बहीं कि मैं लुकुषे लुते हमें सपस् IBM कुए तो यह वार्त में अपने प्ता जी आँ ली अगर मजम पूसना चाहता हूँ आप कल से कह लिजिए अइन दीजाग गणिड़ रिधा जो बनेगा इन दीजकेence राज़दी बनेगा इनुपमा नावद को से अटिकेट मिलेगा प्रीतम सिंजी अपने गळंए टिकेट देए एक बास वनिए लिए यह हमारा राष्ट नित्व तो तै करता है कि टिवर्वार्वाद का क्या मतलब है और तंत्र में राजनीती में परिवारवाद हो नहीं सकता है आसे परिवारवाद के नाम पर आप एक वार दू चुनाओ जीतोगे बार-बार थोड़ी जीच जाओगे उसके बाद तो खुद मेहनत करनी पड़ी है अच्छा एक सवाल और क्योंकि प्रीतम सिंग सिर्फ एक चक्राता के नेता नहीं रह गए प्रीतम सिंग एक नेता पती पक्ष की भूमिका में दिखाए दिए तो ऐसे में आपका प्रभाव जो है उन विदान सवा शेतरों में भी दिखाई देना चाहिए जहां आजपास की आपकी सीटे हैं मेरा कहने का मतलब यह कि सहसपूर हुआ, विकास नगर हुआ, धनोल्टी हुआ, परोला हुआ लेकिन 2017 में ऐसा क्या हुआ कि इनी सीटों पर कॉंग्रेस हार गए, कोई प्रभाव नहीं दिखाई दिया आपका, देखे, बाप ने ऐसा प्रशन किया है, जिस प्रशन का कोई जवाब नहीं है, राजनिती में जब हम चुनाव मेधान में जाते हैं, तो कही बार ऐसी ऐसी बातें हो जाती हैं, जिसको आप चाह करके भी नहीं बदल पातें, हवा का रुप था, रही, सततर में क्या हुआ, इंद्रा गांधी जैसी सक्षित सुनाव हार गए, आपने योगिता के पर बोला, कि जो भी निता बने उसकी योगिता को देखा जाएगा, पहले योगिता क्यों नहीं देखी जाती, कि योगिता को देखाती, हर और राज नितिक दल, चाहता है कि अच्छे पर प्रत्याक्ष्षी को मैधान में उतारे, लिकिन जब टिककट मांगते हैं, समय जो है बहुत नहीं परत्याक्ष्षि होते हैं, भी कोशिश तो हर राजितिक दल ये करता है कि मैं जीतने वाले को मैदान में उतार हूँ जब नेता पार्टियां बदलते हैं और वो जब उस तरफ जाते हैं तो उनका आरोप खुब लग जाते हैं और ये सही नहीं थे इसलिए वहाँ चले गए आरे इस आपकी बात कर रहा हूँ अब वो वापस आगे तो सारे पाप दूल गए उनके उधर भी दूल गए इधर भी दूल गए तो क्या ये योगिता है ने देखिए मैं एक बात जरूर कहना चाहता हूँ देखिए अब या तो आप लोगतंत्र की परिभाशा बदल दीजिए क्या देश के अंदर कोई ऐसा राजनितिक दल है जिस राजनितिक दल से लोग दूसरे दलों में ना जाते हों और दूसरे दलों के लोग दूसरे दलों में ना जाते हों ये लेकिन उत्राखंड में ये इसा क्यों है इस देश के कौन से राज्ज में ऐसा है जहां पर कोई इदर से उदर ना गया इदर से उदर ना गया पिर क्यों नहीं गया वो क्यों नहीं गया ऐसा थोड़ी है तो कि सारे कि सारे लोग चाहिए अब मुझे तो अभी तक कोई ओफर आई नहीं है और अगर पैसे की ओफर से हम राजितिक दल बदलेंगे तो हम समझते हैं कि उसे नहीं सुन लीजी तो उससे अच्छा बेतर है कि हम राजिति छोड़ दे जो आपके साथ ही गये उनको भी ओफर था नहीं मैं कैसे कह दूँ मैं कभी किसी पर कोई आरूप ने लगा हूँगा वापसी करे तो हरीश राव झेका परोजी हमारे राजेश जैस्तर के नेटा हैं उनके संपर्ख में हो सकते हैं लोग हो और मैं समझता हूँ कि समय आने पर जौह को फुलासा भी करेगए लेकिन जहां तक आपने का आप मैं अपनी बात कर सकता हूंँ मैं दूसे की में कर सकता है ने को एसाथ हम बातरो हुआ हो कि राजनिती में कभी दर्वाजे बंद नहीं होते हैं, दर्वाजे सदय कुले रहते हैं और उस खुले सारे लोग जाते हैं और बहुत सारे लोग आते हैं tighten करें, लेकिन अब पुराने लोग आाएंगे नहीं आाएंगे इस सब्सक्राइब करें नियुक्ति को चाहिए आप टिपनी करेंगे मैं सिंपल सा एक चीज़ पूस्ता हूं कि आप आपकी पार्टियां नेताओं के बात कर रहा हूं पर दल बदलने से आप समझते हैं कि जन्ता का नुकसान होता है देखे मेरा कहाना कि लोग तंत्र मैं लोग तंत्र की बात पर लोगों के लिए तंतर में वही कैह रहा हूं ना एक फर इसको अगर जी लोग दल बदलते हैं तो उसको पनिश्मेंट कौन देगा जज कौन है जज जनता ना आप है ना मैं गलत है तो जनता बोट के माध्यम से चोट करती है और अगर जनता को लगता है सही कदम है तो उसी बोट के माध्यम से फिर से उनको जिताने का काम करती है तो मैं देखे यह कोई डिबेटेबल प्रशन नहीं है कि साब लोग चले गए आगे यह परकिरिया यह परकिरिया कभी समात नहीं हो सकती मेरी हैसियत नहीं है कि मैं कि जो हूं किया नाम इसके लिए क जबावाब का जबाब क्योंकि आपके पाइस अब आगी पार्टी को सीरेस ले और रहा है? बैलकल नहीं नहीं है क्यों? बोलो कि हमारी बीटीम है तुमारी बीटीम है आपको लगते है कि अउनकी बीटीम है- देखे, मैं उस राजनितिक दल किसका उने वाला है? मैं इस राजितिक दल के परिपिक्ष में कोई बात कहना मुनासिब नहीं समझता हूं, जिस राजितिक दल का कोई अस्तुत तो इस राजिक के अंदर नहीं मैं कह रहा हूं, कॉंग्रिस को आम आदमी चुनाव लड़ती है, कोई अंतर पढ़ने वाला नहीं, कोई फर्क पढ़ने वाला नहीं अच्छा, एक बहुत दिल्चस सवाल है, मैं इस सवाल का जवाब आपसे इसलिए चाहूंगा, क्योंकि आपने पीडियों से सियासत की है परिवारवाद का आपने जवाब देगी, टिकेट देगी, अगर आला कमान करेगा, लेकिन मेरा सवाल कुछ हटके है, और मैं चाहूंगा इमानदारी से सवाल का जवाब दीजेगा, आपने पीडियों से सियासत की आपने तिवारी जी का युग भी देखा, खंडूरी जी का भी देखा, निशंद जी का भी देखा, बोगना ही का भी देखा, कोशारी जी का भी देखा, नित्यानद स्वामी जी को भी देखा आपने, आज आपने हरिश रावत के युग से देखा, धामी जी के युग तक, तिवेन सिंह रावाद जी के युग तक, तिरसिंह राव तो जब राजनितिक जियोन के बात आएगी, तो मैं निश्चितुरुप से दो नाम इसमें और जोड़ना चाहूँगा। कि मुझे इन्नों को भी देहा। देखिए, आप देखिए, हर व्यक्तित्तों में, आप कोई समन्वे स्तापिद नहीं कर सकते हैं। किसी में कोई खुवी होती है, किसी में कोई खुवी होती है। स्वडुण संपन, कोई व्यक्ति नहीं होता है। किसी ब्यक्ति पर कोई व्यक्ति करना कम अगर किसी ने अच्छा काम किया तो उसका नाम लिए को गुछ जो यह अच्छा है वो तो ठीक है बाकी सब खराब है तो आप मेरे मुझे यह नाराज की बात है आप मेरे मुझे यह बुलवाना चाहरे हैं धामी जी को नंबर देने वाली बात इसलिए ने बन पाती है कि भाजप्पा ने एक मुख्यत्री चार साल लखा उसको हटा दिया फिर दूसरा मुख्यमंत्री बनाया चार मेने मन को विधा कर दिया और अब भाजप्पा खुद कहती है और उनके केंद्रियर नेतित खुद कहते हैं कि धामी जी जी जो है नाइट वाच्मेन की रूप में बैटिंग कर रहे हैं और किर्केट जगद में नाइट वाच्मेन उसको भेजा जाता है जो सबसे कमजोर खिलाडी होता है जो आप नाइट वाच्मेन से कर आप चक्छका अब लेकिन आट भी तो बड़ी जल्दी होता है होता गी नहीं होता तो भई वो नाइट वाच्मेन के रूप में है उनको ग्या कि अब तुम जो लगे रहो क्योंकि भाजपा हो सकती है एक और मुकमत नहां दे दे इसलिए उनका तुम लगे रहो यह दो चार मेन है इसमें लगे रहो दो कि उनके पास समय नहीं है आप मोदी जी को जादूगर मनते हैं किस वात कर जाते हैं? कन्हार नहीं लहर कोई लहर नहीं है काट काट की हांडी एक दो बार चड़ती है, बार बार नहीं चड़ती है इमानदारी से इस वाल का जवाब भी क्या मैं 2022 में आने वाले मुकफेमंत्री से बात कर रहा हूँ freely भी कहा है अब फिर इसको दोरा लाओं जी देखिए राजनिती में ब्यक्ति का महतु नहीं होता है दल का महतु होता है चैरे का होता है मेरा मेरा बजूद कॉंग्रिस से है कॉंग्रिस का बजूद मेरी वज़े से आप सवाल का जवाब टाल रहे हैं मैं जवाब पूरा सुन लेगी आपने बेबाक अंदाज से अपने सवालों के जवाब हमें दिये न्यूस वर्ल इंडिया के लिए आपने वक्त निकाला थैंक यू सो मच बहुत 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 शुक्रिया दो के दम के लिए बहुत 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 शुक्रिया थैंक यू सो मच बहुत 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 शुक्त काम है आप तो ये थे हमार साथ नेता पतिपाक्ष प्रीतम सिंग जिन्होंने बेबाक अंदाज से सवालों के जवाब दिये अगली बार होगी एक नहीं सक्षियत से मुलाकात मुझे दी दी जादत और मेरे सहयोगी एडिटन चीफ हरीश अस्वाल जी को दी दी जादत नमस्कार जै हिंद जै भारत जै उतराखन आपके बारे में आपकी पार्टी के बारे में मदभेच सुनाई देते हैं ऐसा क्यों पिली भी किसी और से राय पूछेंगे तो मुख्य मंत्री बदलने पर वह आपसे राय क्यों लें हरीश रावत के पास वो कौन सा अधिकार है जिस अधिकार पर वो कहते है कि एक डली चेहरे के तौर पर मैं मुख्य मंत्री बनता हूँ देखना जाता है 2017 की हार की समिक्षा में क्या निकला तो जो हमें सुनाई दिया वो भी जनता थी जो आपको सुनाई दिया वो भी जनता है आपके प्रदेश अधिक्ष ने तो इंटर्वीव में बोला कि हमें ओफर था 25 करोड का हम नहीं गए हरेश सिंग रावत कैसे नेता है तो वो दुनियाल कैसे नेता है दूर पढ़ं सिंग चैंपियन कैसे नेता है लोगों के लिए तंतर बना है यह निताओं के लिए तंतर बनी है चर्चा यह है कि हरिद्वार में डैमिज करने के लिए आम आदमी पार्टी को खड़ा किया गये कैसा चे आपको लोगता है